महाविर गंज इसे श्री बाला जी मूर्ती मंदिल में चल रही शीव महापुरान कथा के उदुरान संथ श्री हंस चेतने ची महाराज ने उपस शोताओं को शीव पार्वती विवा प्रसंग का रस्पान करवाया इस दुरान संथ ने कहा कि बगवान शीव की विवा के बारे में पुरानों में वर्णन मिलता है पुरानिक कथाओं के अनुसार बगवान शीव ने सबसे पहले सती से विवा किया था बगवान शीव का यह विवा बड़ी जटिल परिसित्यों में हुआ सती के पिता दक्षु भगवान शिव से अपनी पुत्री का विवान नहीं करना चाहते थे लेकिन ब्रह्माजी के कहने पर यह विवासंपन हो पाया एक दिन राजा दक्षु ने भगवान शिव का अपमान कर दिया जिसे नाराज होकर माता सती ने यग्ये में कूद कर आत्म दहा कर लिया इस गटना के बाद भगवान शिव तपस्या में लीन हो गए उधर माता सती ने हिमवान के यहाँ पारवती के रूप में जन्म लिया तारकसुर नाम के कसुर का उस समय आतंक था देवतागन उसे भायवी थे तारकसुर को वर्दान प्राप्ट था कि उसका वर्थ सिर्फ भगवान शिव की संतान ही कर सकती है उस समय भी भगवान शिव अपनी तपस्या में लीन थे तब सभी देवताओं ने मिलकर शीव और पारवती की विवाग की यूजना बनाई और भगवान शीव की तपस्या को भंग करने के लिए काम देव को भेजा गया लेकिन वह बसम हो गए देवताओं की विंती पर शिव जी माता पार्वती जीसे विवा करने के लिए राजी हुए विवा की बात तैय होने के बाद भगवान शिव की बारात की तयारी हुई इस बारात में देवता, दानव, गर्ण, जानवर सभी लोग शामिल हुए भगवान शिव की बारात में बूत पिरसाच भी पहुचे ऐसी बारात को देकर पार्वती जी की मा बहुत डर गई और कहा कि वे ऐसे वर को अपनी पुत्री को नहीं सौप सकती तब देवताओं ने भगवान शिव को परंपरा के नुसा तयार किया सुन्दा तरीके से श्रिंगार किया इसके बार दोनों का विभाव संपन हुआ शिव विभाव प्रसंक के दुरान गधा में उपास शोता जूम उठे